लाइब्रेरी में से Wednesday का किडनैप हो जाता है। किडनैपर उसे उसी लाइब्रेरी में बांधकर बैठा लेते हैं, लेकिन Wednesday समझ जाती है कि वो कौन लोग हैं, इसलिए वो अपना मुखौटा हटा देते हैं। वो स्कूल के ही स्टूडेंट्स थे, जिनमें बियांका भी थी और जेवियर भी था। तो जेवियर उससे पूछता है, तुम आखिर यहाँ तक कैसे पहुँची? तो Wednesday बताती है, रोवन की वजह से। Wednesday जेवियर को वो तस्वीर दिखाती है, जिसमें वो नेवरमोर को तबाह कर रही है और ये बताती है, इस तस्वीर की मदद से ही मैं एडगर की मूर्ति तक पहुँची। मैंने उनकी किताब पर लिखी पहेली को सुलझाया और यहाँ पहुँच गई। फिर Wednesday उनसे पूछती है कि नाइट शेड्स को तो बंद कर दिया गया था। तो जेवियर बताता है हाँ तीन साल पहले एक शहरी बच्चे की मौत हो जाने के कारण इसे बंद कर दिया गया था, लेकिन हम गुप्त तरीके से इसे चला रहे हैं। Wednesday पूछती है, रोवन भी तुम्हारा ही सदस्य था? तो बियांका बताती है, उसको तो हमने पिछले सेमेस्टर में ही निकाल दिया था। फिर वो लोग Wednesday को अपने साथ ही ग्रुप पे जोड़ने के लिए पूछते हैं, पर वो जुड़ने से मना कर देती है, जिस पर वो सब लोग हैरान होते हैं। तो बियांका उसे छोड़ देने के लिए कहती है, लेकिन Wednesday ने पहले ही अपने हाथों को खोल लिया था और फिर Wednesday वहाँ से जाते हुए उनसे कहती है कि तुम जैसे लोगों की वजह से किडनैपिंग बदनाम हो रही है। वो सभी एक दूसरे का मुँह देखते रह जाते हैं। अगली सुबह प्रिंसिपल उनको आउटिंग के साथ वॉलंटरी वर्क के लिए वहाँ सभी को अपने कार्ड्स के अनुसार वहाँ सभी को अलग अलग जगह अलॉट हो जाती हैं, जहाँ उन्हें काम करना है और साथ ही कुछ स्टूडेंट्स को अपने हिसाब से परफॉर्मेंस देनी थी। प्रिंसिपल Wednesday को उसका चैलो बजाने के लिए कहती है। प्रिंसिपल Wednesday से कहती है, टाउन स्क्वायर पर एक मूर्ति लगी है और सभी के साथ तुम्हें वहाँ अपना चैलो प्ले करना होगा, क्योंकि उस रात मैंने सुना था तुम बहुत अच्छा चैलो बजाती हो। अब सब लोग स्कूल बस से शहर के पिलग्रिम वर्ल्ड में पहुँचते हैं। वहाँ पहुंचकर Wednesday जेवियर से कहती है कि मुझे यहाँ समय गंवाने से अच्छा उस दैत्य को ढूँढने में लगाना चाहिए जिसने रोवन को मारा था। तभी जेवियर कहता है, रोवन को सबने ज़िंदा देखा है। तो Wednesday पूछती है कि तुम्हारी आखिरी बार उससे कब बात हुई थी? वो बताता है कि मैंने कुछ मैसेज किए थे, लेकिन उसने उसका जवाब नहीं दिया। शायद वो नेवरमोर से अब कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता। इस पर Wednesday कहती है, शायद वो मर गया है। तभी Wednesday उसको वो बुक दिखाती है। तो वो उससे पूछता है, तुम इस बुक में कैसे हो? ये बुक तो तीस साल पुरानी है और क्रैक स्टोन तुम्हारे साथ क्या कर रहा है? Wednesday चौंक के उससे पूछती है, क्या तुम इसे जानते हो? तो जेवियर कहता है हाँ यही इस शहर का फाउंडिंग फादर था और उसकी तस्वीर यहाँ सब जगह है। और फिर वो उसकी तस्वीर दिखाता है। फिर वहाँ शेरिफ मेयर से मिलता है और उसे बताता है कि मुझे पूरा पक्का यकीन है कि जंगल में जो खतरा है वो कहीं ना कहीं नेवरमोर अकेडमी से जुड़ा हुआ है। तो मेयर उससे कहता है, तुम उन पर शक करना बंद करो, क्योंकि तुम्हें पता है हमारी सड़कों के, पार्क के और यहाँ तक कि तुम्हारी सैलरी भी उन्हीं के पैसे से आती है। और फिर वो शेरिफ से कहता है कि तुम कैसे भी करके उस भालू को ढूंढो और उसे मेरे शहर से बाहर करो। तभी प्रिंसिपल मेयर को आवाज़ लगा लेती है और वो अपने स्टूडेंट से एक बजे लंच पे वहीं मिलने के लिए कहती है। तब तक उन सबको वहाँ वॉलंटियर वर्क करने के लिए भेज देती है। फिर Wednesday इनेट से कहती है कि तुम अपनी जगह मेरे से बदल लो। तो इनेट उससे कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, जहाँ तुम्हें जाना है, वहाँ छोटे छोटे जानवरों के पुतले रखे हुए हैं। तो Wednesday उससे कहती है कि एजेक्स भी वहीं जा रहा है। इनेड एजेक्स की वजह से अपनी जगह बदलने के लिए तैयार हो जाती है और वो खुशी खुशी भागती हुई शॉप में चली जाती है। फिर वहाँ मिस आयरलिन उन सबको वहाँ की हिस्ट्री के बारे में बताती है। तभी Wednesday उसकी बात को रोकती हुई उससे पूछती है कि मीटिंग हाउस में क्रैक स्टोन से संबंधित क्या चीज़ रखी है। तो आर्लिन बताती है कि उनकी सारी चीज़ें वहीं हैं। तो Wednesday उसे देखने के लिए कहती है। तो वो बताती है कि वो मरम्मत के लिए अभी बंद है, इसलिए तुम अभी वहाँ नहीं जा सकती। फिर वो उन सब के लिए ड्रेस लाती है और उनके हिसाब से उनके काम बता देती है। दूसरी तरफ़ यूजीन इतनी ज़्यादा चॉकलेट खा लेता है कि वो मेयर के लड़के और उनके दोस्तों पर उल्टी कर देता है। फिर वो लोग गुस्से में यूजीन को वहीं ट्रैप में बंद करने वाले होते हैं, लेकिन तभी एकदम से Wednesday वहाँ आ जाती है और वो उन्हें रोक देती है। उसके रोकने की वजह से वो Wednesday से लड़ने लगता है। तो Wednesday उसे लड़ती लड़ती उल्टा उसे ही उस ट्रैप में फंसा देती है। वो दोनों अपने दोस्त को छोड़कर वहाँ से भाग जाते हैं। दूसरी तरफ़ मेयर प्रिंसिपल के पास आकर उसको डोनेशन देने के लिए thank you बोलता है। फिर प्रिंसिपल थॉर्नहिल को मेयर से मिलवाती है। तो मेयर कहता है कि तुम कुछ जानी पहचानी सी लग रही हो। थॉर्नहिल कहती है, मैं रोज यहाँ कॉफ़ी पीने आती हूँ तो आपने तभी देखा होगा। इधर Wednesday यूजीन के कपड़े साफ़ करती है। तो यूजीन उससे कहता है, आज तक किसी ने मेरी कभी मदद नहीं करी। तो Wednesday कहती है कि तुम मुझे मेरे भाई जैसे लगते हो, बस फ़र्क इतना है, मेरा उसकी तरह तुम्हारा गला दबाने का मन नहीं करता। फिर Wednesday उसको अपने साथ मीटिंग हाउस में चलने के लिए बोलती है। वो उसे बाहर ही खड़ा करके खुद अंदर जाके सामान को चेक करती है। तो उसे एक वहाँ बुक दिखाई देती है और जैसे ही वो बुक को उठाकर खोलती है, वो बुक असली नहीं थी, वो एक डमी बुक थी। तभी मिस आर्लिन वहाँ आ जाती है। वो बताती है कि कुछ दिन पहले ही असली बुक चोरी हो चुकी है। तो Wednesday उसकी बात सुनकर कहती है, वही एक सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ यहाँ थी और तो सब बकवास है। और उससे पूछती है कि असली मीटिंग हाउस कहाँ पर है। तो आयरलिन उसे बताती है कि मैं यहाँ तो अभी कुछ महीने पहले ही आई हूँ, मुझे नहीं पता। दूसरी तरफ़ हीप शॉप में जहाँ इनेड एजेक्स के चक्कर में गई थी, उस शॉप पर एक अजीब सा आदमी आता है और कैमरा उठाकर चुपचाप वहाँ से चला जाता है। इधर शॉप में इनेड एजेक्स को बहुत सारे इशारे देती है, पर जब वो समझ नहीं पाता तो वो खुद ही गुस्से में उससे डेट के लिए पूछती है। एजेक्स मान जाता है और दोनों अपनी डेट के लिए ग्रीन हाउस के पीछे मिलने के लिए राज़ी हो जाते हैं। इनेड बहुत खुश होती है। दूसरी तरफ़ Wednesday कॉफ़ी शॉप में जाती है, वहाँ उसे जेवियर मिलता है। तो वो उससे कहती है कि मैं टायलर से मिलने आई हूँ। तो जेवियर उससे कहता है कि तुम्हें शहर के लड़कों से दूर रहना चाहिए। तभी Wednesday बैल बजाकर टायलर को बुला लेती है और उससे और उसको एक नक्शा दिखाकर पुराने और असली मीटिंग हाउस के बारे में पूछती है। तो टायलर उसे जगह दिखा देता है और उससे कहता है कि वो जगह सेफ़ नहीं है, तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ चलूँ। तो Wednesday उसे मना कर देती है कि वो अकेली ही जाएगी। फिर Wednesday thing के साथ उस पुराने मीटिंग हाउस में पहुँचती है। उसकी हालत पुराने खंडर से भी बदतर हो चुकी थी।
उसको वहाँ वही आदमी मिलता है जिसने दुकान पे से कैमरा चुराया था और वो आदमी उस पर भड़कता है कि मेरी जगह है, यहाँ से जाओ। तभी thing उसकी गर्दन पकड़ लेता है और उल्टा उसे वहाँ से भगा देता है। Wednesday thing के कहने पर अब वहाँ मौजूद चीज़ों को छूने लगती है, लेकिन उसे कुछ भी एहसास नहीं होता। इस वजह से वो वहाँ से जाने के लिए उस गेट को जैसे ही खोलती है, उसे तुरंत विजन आते हैं और वो उसी जगह आज से पहले के समय में पहुँच जाती है। वहाँ Wednesday छुपकर देखती है कि पूरे शहर वालों ने उसकी जैसे दिखने वाली लड़की को घेर रखा है और वहाँ क्रैक स्टोन उस पर चुड़ैल होने का आरोप लगाता हुआ उसे मार देने की बात कहता है। तो लड़की क्रैक स्टोन से कहती है कि ये जगह हमारी थी और हम सब लोग यहाँ बड़ी शांति से रहते थे। तुमने हमारी जगह लूटी है तो यहाँ से तुमको जाना चाहिए। इतना कहते ही वो क्रैक स्टोन पर अपने चाकू से वार कर देती है। उस चाकू के वार से क्रैक स्टोन का गाल कट जाता है। फिर क्रैक स्टोन उसे मीटिंग हाउस में सबके साथ बंद कर देता है और फिर उस मीटिंग हाउस में आग लगा देता है। वो लड़की बहुत कोशिश करती है कि अपनी माँ को बचा ले, लेकिन उन लोगों ने उन्हें जंजीरों से बाँध रखा था। फिर उसकी माँ उसे अपनी कसम देकर उसे गुप्त रास्ते से निकल जाने के लिए कहती है। वो उस गुप्त रास्ते से बाहर आ जाती है। Wednesday जैसे तैसे अपने आप को वहाँ से धुएँ से बाहर निकालती है। तो देखती है कि सामने से क्रैक स्टोन आ रहा है और वो उससे कहता है कि तुम मुझसे नहीं बच सकती। तभी इधर Wednesday की आँख खुल जाती है और वो जागते ही thing को बताती है कि मैंने उस लड़की को देखा, उसका नाम गुडी एडम्स है और वो मेरी 400 साल पुरानी पूर्वज है। तभी Wednesday को कुछ आहट सुनाई देती है। वो वहाँ से बाहर झाँक कर देखती है। उसके सामने अचानक से दानव आ जाता है। Wednesday डर जाती है और फिर अपने आप को संभालती हुई उसका पीछे भागने लगती है और पीछा करते हुए देखती है कि उस दानव के पैरों के निशान आगे चलकर किसी इंसान के पैरों में बदल गए हैं। Wednesday उन पैरों के निशानों को देखकर समझ जाती है कि दैत्य कोई इंसान है। तभी पीछे से जेवियर वहाँ जाता है और उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो बताती है, मैं दैत्य का पीछा कर रही थी, लेकिन अचानक से वो गायब हो गया और बताती है वो दैत्य कोई और नहीं बल्कि कोई इंसान ही है और जैसे ही उसके पैरों को दिखाने लगती है तो बारिश की वजह से वो निशान मिट जाते हैं। उसके बाद जेवियर उसे बताता है, शायद रोवन को लेकर तुम्हारी बात सच है, क्योंकि आज मैंने उसे मैसेज किया था कि पिछले साल की तरह स्प्रिंग ब्रेक में मिलकर स्नोबोर्डिंग करेंगे। तो रोवन ने जवाब दिया कि मैं इस बार नहीं जाऊँगा। तभी Wednesday कहती है, और तुम पिछली बार गए नहीं थे। तो जेवियर कहता है हाँ यानी कि जो मेरे मैसेज का जवाब दे रहा है, वो रोवन नहीं है। फिर जेवियर Wednesday से कहता है कि तुम अपनी झलकियों पर पूरा यकीन मत करो। तो Wednesday कहती है, क्यों ना करूँ, क्योंकि मैंने उन्हें इतना ही साफ़ देखा था जितना मैं तुम्हें देख रही हूँ। वहाँ क्रैक स्टोन ने मेरे सामने मौजूद सभी लोगों को मीटिंग हाउस में बंद करके जला दिया था। तो जेवियर कहता है हाँ क्योंकि वो बहुत गिरा हुआ इंसान था। फिर उसके बाद जेवियर कहता है कि झलकियाँ तो किसी भावना की वजह से पैदा होती हैं और तुम्हारा तो किसी भावना से दूर दूर तक कोई नाता ही नहीं है। तो Wednesday उससे कहती है, आगे चाहे जो कुछ भी हो, मुझे कैसे भी करके उस दैत्य को पकड़ना है। और जेवियर को घूरते हुए चली जाती है। तो जेवियर को लगता है कि वो उसी को ही दैत्य मान रही है। अब इधर टाउन स्क्वायर पर सब लोग इकट्ठा होते हैं। मेयर वहाँ अपना भाषण देता है। Wednesday अपना चैलो लेके ग्रुप के साथ बैठ जाती है और वो thing को कुछ इशारा करती है और अपना चैलो प्ले करने लगती है। thing चुपचाप जाकर बारूद की बिछी एक लाइन पर आग लगा देता है और वो जलती हुई बारूद की पट्टी सीधा क्रैक स्टोन की मूर्ति पर जाकर ब्लास्ट कर देती है, जिसकी वजह से वहाँ आग लग जाती है सभी लोग उठ के वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन Wednesday वहाँ अपना चैलो और ज़्यादा तेज़ी के साथ बजाने लगती है। आग की गर्मी की वजह से क्रैकस्टोन की पीतल की मूर्ति पिघल जाती है और वो ये सब करके बहुत खुश होती है। प्रिंसिपल Wednesday को देखकर समझ जाती है कि ये उसी की हरकत है। Wednesday कंटिन्यू अपना चैलो बजाती चली जाती है। फिर प्रिंसिपल Wednesday को अपने ऑफ़िस में लाकर उससे पूछती है कि ये सब तुमने क्यों किया? तो Wednesday कहती है, मेरे मरे हुए बिच्छू की आत्मा की कसम, इन सब में मेरा कोई हाथ नहीं है, क्योंकि ये सारा काम thing ने किया था। thing ने ही उस मूर्ति को जलाने के लिए नीचे केरोसिन डाल दिया था और बाद में आग भी उसी ने ही लगाई थी। प्रिंसिपल कहती है कि तुम दूसरों को बेवकूफ़ बना सकती हो, लेकिन मुझे नहीं, इन सब में तुम ही हो। तो Wednesday उनसे पूछती है, क्या आपको आउटरीच डे की असली कहानी पता है? तो प्रिंसिपल कहती है हाँ मैं जानती हूँ। तो उससे कहती है, आप फिर भी उनका साथ क्यों दे रही हो? तो प्रिंसिपल कहती है, ये सब मैं अपने स्कूल को बचाने के लिए करती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आउटकास्ट और शहर वाले एक हो जाएँ। तो Wednesday उनसे कहती है, आप खुद जानती हो कि वो लोग आज भी हमसे चिढ़ते हैं, इसलिए हमारा इतिहास अब हम खुद अपने आप ही लिखेंगे। उसकी बात सुनकर प्रिंसिपल उसे अपनी डॉम में जाने के लिए बोल देती है। इधर पुराने वेयर हाउस में वो आदमी अपने कैमरे में बैटरी डालता है, तभी उसे कुछ आहट सुनाई देती है। तभी वहाँ दैत्य आकर उसे मार देता है, लेकिन उसके मारते वक्त उस आदमी का कैमरा ऑटो मोड में सारी फ़ोटो क्लिक करता चला जाता है। दूसरी तरफ़ रूम में आकर Wednesday अपना नोवेल लिखने लगती है तो इनेड उसे बताती है कि वो एजेक्स के साथ डेट पर जा रही है। तो Wednesday कहती है, अगर उसने तुम्हारा दिल तोड़ा तो मैं उसे तोड़ दूँगी। इनेड वहाँ से चली जाती है। यूजिन जंगल में तलाशता हुआ पुराने मीटिंग हाउस पर पहुँचता है और देखता है वहाँ पुलिस वालों की गाड़ियाँ आई हुई हैं। थॉर्नहिल एडगर की मूर्ति के आगे दो बार चुटकी बजाकर उसे खोलकर नाइट शेड्स की लाइब्रेरी में चली जाती है। एजेक्स डेट पे जाने से पहले नहाने के लिए बाथरूम में जाता है, लेकिन गलती से अपना ही चेहरा शीशे में देख लेता है, जिसकी वजह से वो पत्थर का हो जाता है, क्योंकि वो मेड्यूसिया की फैमिली में से था और जो कि उसके सांपों को देखता वो पत्थर का हो जाता। दूसरी तरफ़ एनेड एजेक्स का इंतज़ार करती करती थक जाती है और फिर गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। इधर टाइलर पानी से भरे अपने बाथ टब में लेट जाता है और अंदर ही अंदर बहुत तेज़ी से चीखता है, जिससे उसकी आवाज़ कोई सुन न सके। वो उसकी माँ से बिछड़ने का उसका दर्द था और जेवियर रात में एक वेयर हाउस से निकलता है। वो उस वेयर हाउस का ताला लगाता है, लेकिन उसकी गर्दन पर ऐसे निशान थे जैसे किसी ने पंजा मारा हो, और वो उस वेयर हाउस का ताला लगाकर चुपचाप वहाँ से चला जाता है। शेरिफ को वहाँ लाश के पास उसका कैमरा मिल जाता है और वो उसी रात उस कैमरे की रील को डेवलप करवाता है और पहली बार उस दैत्य का चेहरा देखता है और ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।
आशा करता हूँ कि आप सभी को ये Explanation पसंद आई होगी। और भी मूवी के Explanation सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।